नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी जानते हैं हकलाहट को दूर करने के लिए एक बेहद ही उपयोगी घरेलू Health Tips के बारे में। जी हां, हकलाहट दूर करने के लिए आपको 10 बादाम तथा 10 काली मिर्च थोड़ी सी मिश्री के साथ पीस करके सुबह सुबह एक गिलास गर्म दूध के साथ लेना है। यह प्रयोग कम से कम 10 दिन तक करना है, आपके हकलाहट की समस्या खत्म हो जाएगी। गाय का घी हकलाहट दूर करने का एक उत्तम उपचार माना जाता है। तीन से छः ग्राम घी में प्रतिदिन मिश्री मिलाकर के सुबह शाम चाटें और ऊपर से गाय का दूध पिएं। लगातार कुछ महीनों तक इसका सेवन करने से हकलाना बंद हो जाता है। इसके अलावा बच्चों को एक ताज़ा आंवला प्रतिदिन चबाने के लिए दे दें, इससे उनकी जीभ पतली और आवाज़ साफ होती है तथा उनका हकलाना और तुतलाना दूर हो जाता है। रात को दस बादाम पानी में भिगो दें, सुबह उनके छिलके उतार कर पीस लें और उन्हें 30 ग्राम मक्खन के साथ सेवन करने से भी हकलाहट में लाभ होता है। इसके अलावा जीभ के लिए कुछ व्यायाम भी करें जिससे कि आपके हकलाने की समस्या ख़त्म होगी। जी हाँ, उज्जाई प्राणायाम भी इसके लिए बहुत बेहतर होता है। पेन या पेंसिल को अपने दोनों जबड़ों में जितना पीछे हो सके कस करके पकड़ें और फिर धीरे धीरे बोलने का प्रयत्न करें। कोई लेख पढ़ें। इन व्यायामों से भी इस रोग पर काबू पाया जा सकता है। आप अलग अलग तरीके से पढ़ें। जब भी आप पढ़ रहे हों कोई लेख तो फास्ट भी पढ़ें, स्लो भी पढ़ें, कोशिश करें, गलत भी हो गया लेकिन आपको पढ़ते रहना है, रुकना नहीं है कि नहीं बोला जा रहा है, आपको कोशिश करते रहनी है। और ऐसे व्यक्तियों को चाहिए कि वो अपना बोलने का स्टाइल थोड़ा बदलें, हमेशा धीरे धीरे शब्दों को चबा चबा करके बोलें ताकि उनको घबराहट ना हो और हकलाहट ना हो। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।